राधे राधे जैस्री प्रिश्ना आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चलंग प्रहार्द एक स्वागत है अभी नम्दन है बच्चे मेरे माइंड में कुछ बाते आई बेटिया जब सुस्राल जाती है तो उनका जीवन में कितना परिवर्तन हो जाता है जब वो पीहर में रह जुझें घूमता है मुझे कि अच्व नहीं देते हो वह स्विंग करता है मैं क्यों करती हूं तमाम तरह कि उनकी फर्माई से रहती है कंप्लेंड भी रहता है मातापीता से तो मेरे मैं एक आया वेठें बेठें कि सश्राल जाती है तो उनकी दिन चरिया में कितना कविता का सिर्षक है बेटिया समझदार होने लगी है और ससुराल को अपना समझने लगी है जो बेटिया उठाने भी में भी नहीं उठती थी जो वो अब ससुराल में खुद ही उठने लगी हैं, बेटियां समझदार होने लगी हैं, जो पापा के हाथों से चाय पीती थी, वो खुद ही चाय बनाने लगी हैं, मा की बात बुरी लगते थी, कहा फटकार लगता था, अब सासु मा की फटकार भी सुहानी लगती हैं, बेटिय बेटियां समझदार होने लगी है। नेक्स्ट स्टन जाए। जो जरा जरासी बात पर रोती, जिद्य करती, जिखती और चिलाती थी, वो आज वो गम के आसु पी लेती हैं, मुस्कुराती हैं, कहती हैं, ठीक हूँ, थोड़ा रुखके बात करती हैं। बेटियां समझदार होने लगी हैं। बेटियां ससुराल को अपना समझने लगी हैं। बेटियां समझदार होने लगी हैं। ससुराल जाते ही बेटियां बड़ी हो गई हैं। पापा की परी सबका कहा मानने लगी हैं। नौकरी के साथ साथ घर भी संभालने लगी हैं। बेटियां समझदार होने लगी हैं। जो धमा चौकली करती थी, घर को बिखेर कर रखने में भी गर्व मसूस करती थी। आजो संभल संभल कर बोलने लगी हैं। डरडर कर सहम सहम कर रहने लगी हैं। अपना घर समारने लगी हैं। बेटियां समझदार होने लगी हैं। और लास्ट बट नौट लिस्ट। जो दिन भर मोबाल से चिपकी रहती थी। दोस्तों से ठथा ठथा कर बाते करती थी। आज वो सहमती सकुचाती सी रहने लगी हैं। बेटियां समझदार होने लगी है, बेटियां समझदार होने लगी है, चलिए यह इस विडियो को मैं यहीं विराम देती हूं, पेरी स्वर अचीत कविता है, अगर आपको पसंद आई तो जरूर आप सेयर करें, सब्सक्राइब करें, और लाइक करना नबूलें, आपके झाली.